एपिसोड नंबर 149 की स्टार्टिंग होती है और फूजिन चेन नीचे बैठते हुए कहता है, अब मेरी बारी है, तुम जाकर आराम करो, जब खाना तैयार हो जाएगा तो मैं तुम्हारे पास ले आऊँगा। और फिर यान कहती है हाँ ठीक है। और फिर शेन कहता है, आखिरकार रात में अब अच्छी नींद लेने की बारी मेरी है और अब मेरा पेट पूरी तरह से भर चुका है और अब मैं सोने के लिए अंदर टेंट में जा रहा हूँ। और तभी फूजिन चेन कहता है, रुको शेन। और शेन हैरानी से उससे कहता है हम्म क्या हुआ? फिर फूजिन चेन कहता है, तुम वहीं सो जाओ। और उसे ऐसा कहता देख शेन चौंकते हुए कहता है, या वहाँ पर मैं ठंड से मर जाऊंगा। और वहीं फूजिन चेन गुस्से से मन में कह रहा होता है, शेन तुम क्या सोचते हो कि तुम यान के साथ एक ही टेंट में सोओगे? और फिर वो उससे कहता है, अगर तुम और भी ज्यादा मुलायमदार बिस्तर चाहते हो तो मैं और जाकर घास लेकर आता हूँ। अब शेन कहता है, नहीं वो बात बिल्कुल नहीं है। और फिर वो मन में कहने लगता है, उसकी ये आंखें। और फिर वो गुस्से से फूजिन चेन से कहने लगता है, क्या तुम अपने दोस्त की नींद खराब करना चाहते हो? तुम सच में कितने पत्थर दिल हो। और फिर फूजिन चेन भी गुस्से से उससे कहता है, तुमने यान के साथ अकेले रात बिताई है, मैं दोबारा ऐसा नहीं होने दूंगा। फिर शेन कहता है, क्या नहीं, तुमको गलतफहमी हुई है और तुमको ही एक गोरिल्ला से प्यार हो सकता है। ये बातें सुन फूजिन चेन भी गुस्से से कहता है, यान बहुत ही ज्यादा प्यारी है और तुम उसे गोरिल्ला कैसे कह सकते हो? और उन दोनों को झगड़ता देख यान उनसे कहने लगती है, रुक जाओ, फूजिन चेन और मैं यहाँ पर पहरा देते हैं और डॉक्टर शेन आप जाकर अंदर सो जाओ। यान की ये बातें सुन शेन बहुत ज्यादा खुश होता है और यान का पैर पकड़ते हुए कहने लगता है, मेरी प्यारी दोस्त, सच में तुम बहुत ही ज्यादा दयालु हो। और वहीं फूजिन चेन बहुत ही ज्यादा पत्थर दिल है और अब मैं दोबारा फूजिन चेन से बात कभी नहीं करूंगा। शेन को यान का पैर पकड़ता देख फूजिन चेन कहता है, उसे जाने दो। और शेन कहता है, नहीं। और फिर शेन धीरे से यान से कहने लगता है, यान मैंने उसकी बचपन की बातें तुमको बताई थी ना, तो तुम ये बात याद रखना, उसके मॉम डैड ने उसको हिप्नोटाइज कर कर उसकी याददाश्त को मिटा दिया है। यान कहती है, हाँ, और मैं उसकी अच्छी तरह से रक्षा करूंगी। उसकी ये बातें सुन शेन शांत हो जाता है और फिर वो उसके शोल्डर पर हाथ रखते हुए कहता है, जी इसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, लेकिन एक दिन गोरिल्ला तुम मेरे तक पहुंच ही जाऊंगी। और फिर यान कहती है, हाँ मुझे शर्म आती है और मैं वो नहीं कर सकती जो तुम कर सकते हो। और उन दोनों को आपस में इस तरह बातें करता देख फूजिन चेन को बहुत ही ज्यादा जलन हो रही होती है, लेकिन किसी तरह वो खुद पर कंट्रोल किया हुआ होता है। और फिर फूजिन चेन आगे बढ़कर शेन का हाथ हटाते हुए कहता है, शेन तुम कोड वर्ड में यान से बातें कर रहे हो। और उसे इस तरह देख शेन डरते हुए कहता है, नहीं तुम गलत समझ रहे हो, मैं तो बस ये जानने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड था कि जब नदी में उसके डैड और तुम गिर जाओ तो वो सबसे पहले किसे बचाएंगी। और फिर फूजिन चेन ब्लश करते हुए यान से कहता है, यान तुम्हारा जवाब क्या है? और वहीं यान मन में कहने लगती है, शेन तो एक चालाक लोमड़ी है और वो टॉपिक चेंज करने में बहुत ही अच्छा है। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 149 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।